नमस्कार, मैं रोहित कुमार, आप News4Nation देख रहे हैं। बिहार में बेहद तेजी से बढ़ता जा रहा है कोरोना संक्रमण का मामला। बिहार में तेरह नए संक्रमित मरीजों के साथ आंकड़ा पहुंच गया है नौ सौ छियासठ पर, यानी कि चवालीस कम हजार होने में। बिहार की बात करें तो बिहार में जो बीता हफ्ता है वो सबसे खतरनाक रहा है, जब सबसे ज़्यादा संक्रमित मरीज मिले हैं और इनमें बड़ी तादाद है प्रवासी बिहारियों की, जिनकी रैंडम टेस्टिंग की गई है। स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव द्वारा दी गई जानकारी के मुताबिक बिहार में जो नए तेरह कोरोना संक्रमित मरीज मिले हैं उनमें से जो ज़्यादातर लोग हैं वो बिहार के पूर्णिया ज़िले के हैं, यानी कि तेरह में से नौ लोग जो हैं वो पूर्णिया के हैं। उसके साथ ही जो चार लोग हैं वो खगड़िया ज़िले के हैं। सभी पुरुष हैं और इनकी जो उम्र है वो न्यूनतम जो है वो अठारह साल से लेकर के जो अधिकतम है वो चालीस साल के बीच की है। आपको बताएं कि कोरोना संक्रमण को लेकर के स्वास्थ्य विभाग की तरफ से यह पहला अपडेट जारी किया गया है, जिसके साथ ही तेरह नए संक्रमित मरीजों की पुष्टि हुई और बिहार में आंकड़ा बढ़कर के नौ सौ छियासठ पर पहुंच गया है। बिहार की बात करें तो बिहार के अड़तीस में से अड़तीस जिले में संक्रमण पहुंच चुका है। कई जिलों में तो जो कोरोना की रफ्तार है वो इतनी तेज़ है कि वहां पर आंकड़े भयावह तस्वीर बयां कर रहे हैं, जिसमें मुंगेर शामिल है, जिसमें पटना, siwan, नालंदा, ये तमाम ज़िले शामिल हैं, कैमूर शामिल है। जाहिर तौर पर बिहार की अगर हम बात करें तो बिहार में तेजी से संक्रमण का मामला बढ़ते जा रहा है। एक के बाद एक नए मामले देखने को मिल रहे हैं। आज की बात करें यानी कि गुरुवार की बात करें तो गुरुवार दोपहर तीन बजे पहला संक्रमण का अपडेट सामने आया है, जिसमें एक साथ तेरह संक्रमित मरीजों की पुष्टि हुई है, जिसमें से खगड़िया और पूर्णिया के ये लोग हैं। आपको बताएं कि कल देर रात तक स्वास्थ्य विभाग की तरफ से कुल पांच संक्रमण के अपडेट जारी किए गए, जिसमें पटना बीएमपी के नए दो जवानों में संक्रमण की पुष्टि हुई। उसके साथ साथ पटना में एक बीस दिन के मासूम बच्चे में भी संक्रमण की पुष्टि हुई है। इसके अलावा लगभग जिले में हर दिन कोई ना कोई नया संक्रमण का मामला सामने आ रहा है और ये डराने वाली तस्वीरें हैं। बिहार की बात करें तो बिहार में पिछले चार मई से लेकर के आज यानी कि इस बीच में जो करीब लगभग जो दस दिन का वक्त है, इस दस दिन में करीब दो लाख प्रवासी बिहारी हैं, अलग-अलग राज्यों से पहुंचे हैं। अब सरकार बिहार में इन तमाम लोगों पर नज़र रखी रख रही है और साथ ही कोशिश हो रही है कि इनकी रैंडम टेस्टिंग हो ताकि ये पता चल पाए कि आखिर कितने लोग जो हैं वो पॉजिटिव हैं, क्योंकि बिहार में मिलने वाले अस्सी फीसदी से ज़्यादा मामले ऐसे हैं जिसमें संक्रमण का कोई भी लक्षण नजर नहीं आता है। फिलहाल इतना ही, देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।